Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं शेयर करने वाली हूँ बहुत ही गजब का आइडिया। तो ये मेरे पास वेस्ट कपड़ा पड़ा हुआ था, बिल्कुल ऐसे ही जैसे कि आपने देखा है ये कपड़ा ऐसे ही बीच में से राउंड शेप हो रहा था और ऐसे ही तिरछा आड़ा तिरछा कट रहा था। तो मैंने सोचा क्यों ना इसका भी यूज किया जाए। तो देखिए जहाँ इसका जो सर्कल था उसको मैंने इस तरीके से चार्लर फोल्ड करके बिछा लिया और इसकी जो कमर है वो देखिए करीब पाँच इंच की ये पूरी गोलाई है, तो मतलब ट्वेंटी बीस इंच की टोटल हो जाएगी। तो करीब मुझे जितनी चाहिए करीब उतनी ही है। तो अगर आपकी कमर जो छोटी है वो तो आप इसको बड़ी ले सकते हो। तो मैं इसमें से बनाने वाली हूँ नेकर स्कर्ट। तो ये दो काम करेगी और इसकी जो लंबाई है वो भी मुझे अभी छोटी लग रही है क्योंकि हमें ज़्यादा चाहिए, लेकिन हम इसकी जो लंबाई है वो बाद में बढ़ा देंगे। तो अभी तो बढ़ा नहीं सकते हैं क्योंकि इसकी जो लेंथ है वो इतनी ही है, इसीलिए मैंने सात इंच को लेते हुए राउंड शेप में इसको कट कर लिया है। और देखिए इस तरीके से नाप लगाते हुए कट करने के बाद में अब इसको हम स्टिच करेंगे। अब इसके लिए देखिए नीचे हम थोड़ा सा इसे बढ़ाने के लिए एक मैंने ब्लैक कलर का और कपड़ा लिया है, और अगर आपको थोड़ा सा इसमें डिजाइनर लुक देना है तो अलग डिफरेंट कलर का भी आप ले सकते हो। अब देखिए इसमें से मैं स्ट्रिप कट कर रही हूँ, करीब मैं तीन चार इंच की सी कट कर लूँगी इसमें से। तो चार इंच करीब की मैंने इसमें से तो चौड़ी चौड़ी स्ट्रिप कट कर ली है। तो इससे क्या होगा, हमारी जो स्कर्ट की जो लंबाई है वो दो ही दो डेढ़ इंच और बढ़ जाएगी करीब, क्योंकि इसे मैं डबल फोल्ड करके लगाऊंगी इसीलिए। अब देखिए इसमें हम जॉइंट लगा लेंगे सारे पीसों में जितने भी हमने कट किए हैं अपने स्कर्ट के अनुसार, जितना इसका राउंड है उस हिसाब से। अब देखिए इस स्कर्ट की जो लेंथ है वो सात इंच की है, इसी हिसाब से हम इसका नेकर कट करने वाले हैं। तो नेकर की भी लंबाई हम सात इंच सात साढ़े सात इंच करीब रखेंगे, क्योंकि अगर ज़्यादा रख देंगे तो जो नेकर है वो अंदर से दिखेगा। और अब देखिए सात इंच मैंने इस तरीके से रख दिया, इसको मैंने कट कर लिया इस तरीके से। और जो नेकर है वो मैंने बेबी के नाप का लिया हुआ है अपने बेबी का। और देखिए इस तरीके से यहाँ से तो इलास्टिक पड़ी हुई है और यहाँ से देखिए ये म्यानी वगैरह, तो यहाँ से हम इसमें अच्छे तरीके से निशान लगा लेंगे। और ये हम देखिए यहाँ से चौड़ाई में ज़्यादा रखेंगे क्योंकि यहाँ पे जो इलास्टिक ने कवर कर लिया इसीलिए हिस्सा। अब इसको हम देखिए इसकी जो कमर है उसको हम बराबर नापेंगे कि कितनी है। तो देखिए कमर भी बिल्कुल बराबर आ गई है ऑटोमेटिकली जितनी हमें चाहिए थी इसकी। तो कमर में हमें कोई भी छोटा बड़ा करने की ज़रूरत नहीं है, और थोड़ा सा और बढ़ा लेते हैं अगर आपको छोटा लगे तो हिस्सा। तो देखिए मैंने इसको बढ़ा लिया है कमर को, नेकर वाले को। अब इसको हमें दोनों तरफ से सिल देना है। तो देखिए इस तरीके से मैंने दोनों तरफ से सिल दिया है और ऊपर से एक एक सिलाई और लगा देनी है दोनों तरफ से। इस तरीके से मैंने ऊपर से एक और एक एक सिलाई और लगा दी है। और इसको हम देखिए इस तरीके से पकड़ेंगे और जो नीचा का हिस्सा है उसको हम सिल देंगे।
तो देखिए यहाँ पे मैंने इसमें सिलाई लगा दी है इस तरीके से, और एक और सिलाई हम ऊपर से लगा देंगे ताकि इसका जो नीचे वाला पार्ट है वो दब जाए अच्छे तरीके से। तो देखिए ये सिलाई भी मैंने लगा दी है। अब ये इस तरीके से हो चुका है कुछ। अब देखिए नीचे से तो हमें फोल्ड करने की ज़रूरत नहीं पड़ी है क्योंकि नीचे जो है वैसा वो कपड़ा था जो किनारी वाला कपड़ा था, इसीलिए अगर आपके धागे वगैरह निकल रहे हों तो आप मोड़ने के हिसाब से और एक्स्ट्रा कट करना। अब देखिए नेकर को और स्कर्ट को पकड़ते हुए कमर पे से पूरे राउंड में मैंने इसको सिल दिया है बराबर पकड़ते हुए। अगर आपका छोटा बड़ा हो कोई भी पार्ट तो आप हल्की सी चुन्नट भी दे सकते हो उस पार्ट में। अब देखिए कमर के लिए मैंने इसमें से एक पट्टी कट की है करीब ढाई इंच करीब के। तो ये पट्टी हम इलास्टिक वगैरह डालने के लिए ऊपर की साइड में लगाने वाले हैं ताकि इसकी जो लेंथ है वो भी बढ़ जाएगी। अब इसकी सबसे पहले हम कमर नाप लेंगे कितनी बड़ी हमारी कमर है। तो देखिए साढ़े ग्यारह इंच इसकी कमर आ रही है आधा, तो मतलब कि देखिए साढ़े चौबीस इंच करीब हम ले लेंगे इसकी। टोटली तेईस इंच करीब आ रही थी और इसकी हमने एक इंच लेंथ ज़्यादा लेते हुए इस तरीके से हमने राउंड शेप में इसको सिल दिया है राउंड करते हुए। और जो हमारी कमर है इसको हम देखिए अंदर की साइड से रखेंगे और इसको पूरे को सिल देंगे कमर को हम इस तरीके से। और फिर ऊपर से एक और सिलाई लगाते हुए इसमें हम इलास्टिक डाल देंगे। तो इलास्टिक भी हम पहले कट कर लेंगे ताकि हम अंदर की साइड में इलास्टिक को डालते हुए इसको अंदर ही सिल दें, इसीलिए। तो देखिए नेकर है बेबी का मेरे नपाने का बिल्कुल, और उसके बराबर की मैंने इलास्टिक लेते हुए आधा एक इंच करीब एक्स्ट्रा ली है क्योंकि सिलाई के लिए। तो देखिए सिलाई में इस तरीके से इसको राउंड मैंने सिल दिया है और इस इलास्टिक के ऊपर से आपको इस तरीके से रखते हुए फोल्ड करते हुए कपड़े को ऊपर से सिलाई लगा देनी है। सेट करके आपको देख लेना है, जिधर से सेट बैठे उधर से ही आपको लगा देनी है। तो देखिए ऊपर मैंने इलास्टिक रखी है और पीछे की साइड में मैं इसको फोल्ड कर रही हूँ, मतलब आगे की साइड में, और इस तरीके से फोल्ड करते हुए पूरे में हम इसमें सिलाई लगा देंगे। और फिर हम इसके नीचे के हिस्से में भी थोड़ा सा इसे बढ़ाने के लिए जॉइंट लगा लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमारे नेफा बन के रेडी हो चुका है, इलास्टिक भी लग चुकी है साथ में। और आप इसे सिंपल इस तरीके से रहने देना चाहते हो तो सिंपल भी रहने दे सकते हो। और अब हम नीचे की साइड में भी एक स्ट्रिप लगा देंगे ताकि जो इसकी जो लेंथ है वो भी बढ़ जाए। अब इसको देखिए मैंने जो कपड़ा कट किया था उसको मैंने डबल फोल्ड करके एक बार सिल दिया है और इसको अब मैं सीधा कर लूँगी ताकि इसमें से धागे वगैरह ना निकले, इसीलिए मैंने इसको सिल दिया था। तो देखिए इस, इस तरीके से मैंने एक डोरी की तरह रेडी कर लिया है चौड़ी। तो ये अब देखिए इसको हमें नीचे की साइड से साइड से सिलना है इस तरीके से।
तो देखिए इस तरीके से ऊपर से रखते हुए अब मैं इसमें थोड़ी थोड़ी चुन्नटें लगाती जाऊंगी, क्योंकि इसका जो घेर है पूरा सर्कल में है, तो इसीलिए आपको थोड़ी सी चुन्नटें डाल के ही सिलना है। अगर आप वैसे ही सिल दोगे तो जो आपकी स्ट्रिप है नीचे वाली सीधी सीधी सी लगेगी, इसीलिए। अब देखिए पूरे में हमने लगा दिए। अब जो लास्ट वाला पार्ट है उसको हम देखिए इस तरीके से अंदर की साइड में से फिल करेंगे और ऊपर से इसमें सिलाई लगा देंगे। तो इस तरीके से नीचे वाली हमने फ्रिल लगा के रेडी कर दी है। अब ऊपर से आप कोई भी लेस वगैरह लगाना चाहते हो तो लेस वगैरह भी लगा सकते हो, और नहीं तो सिंपल ही एक सिलाई ऊपर से लगा सकते हो। तो देखिए अब मैं इसमें ऊपर से भी लगा देती हूँ। तो ये मैं मैंने मैचिंग की एक मीटर करीब, एक डेढ़ मीटर करीब इसकी लेस होगी, पता नहीं मैंने नापी नहीं है। तो देखिए इस तरीके से ऊपर से मैं इसको लगा देती हूँ, कपड़ा भी इससे दब जाएगा। और अगर आपके पास लेस ना हो तो आपको सिंपल सिलाई तो लगानी ही लगानी है नीचे वाले कपड़े को दबाते हुए। तो देखिए इस तरीके से मैंने पूरे में लगा दी है। अब अपने बेबी को पहना के दिखाती हूँ। बहुत ही परफेक्ट तरीके से ये हमारी स्कर्ट बन के रेडी है। और अगर आपको बड़े साइज़ की बनानी है, कितने भी बड़े साइज़ की बना सकते हो आप। अपने स्कर्ट लंबाई और कमर का नाप ले लेना और ऐसे ही आपको अपना नेकर का नाप ले लेना है, उसी के अनुसार आप अपने स्कर्ट नेकर बना सकते हो। तो ये टू इन वन में है और बहुत ही प्यारी लगती है। और कहीं भी आप इसे पहना के ले जाते हो तो आपको अलग से पैंटी वगैरह पहनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। बाय बाय, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो।